दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा का विधानसभा चुनाव हो चुका है, चुनाव के परिणाम आ चुके हैं और चुनाव परिणाम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन चुकी है। congress जिसको बड़ी उम्मीद थी कि हरियाणा की सत्ता में लौटेंगे 10 साल बाद, 10 साल का सूखा खत्म होगा, मात्र 7 सीट बढ़ा करके संतोष करना पड़ा, 30 से 37 हो गए और सरकार से बनना, सरकार बनाने से काफ़ी दूर रह गए। जब भी कभी चुनाव परिणाम आते हैं तो फिर उनका विश्लेषण होता है कि चुनाव परिणाम कैसा रहा, कैसे नेता चुनाव जीत कर आए, कौन से दिग्गज आए, कौन से दिग्गज जीते, कौन से नेता हारे, नए विधायक कितने बने, कौन से समाज के कितने विधायक बने, ये तमाम चर्चाएं होती हैं। और हम भी लगातार आपके साथ इस विश्लेषण में रहेंगे, समीक्षा में रहेंगे कि आखिर हरियाणा विधानसभा का स्वरूप क्या है। तो आपको बता दें कि हरियाणा विधानसभा के अंदर अब की बार इस विधानसभा में ऐसे बड़े कई दिग्गज नेता हैं जिनकी आवाज़ सुनाई नहीं देंगी। ऐसे कई बड़े नेता हैं जो अपने अपने विधानसभा क्षेत्र में, हालांकि उनकी पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन कर लिया, चाहे भारतीय जनता पार्टी की बात करें जिनकी हैट्रिक बन गई, चाहे congress की बात करें कि जिनके 37 विधायक आ गए, चाहे बात इनेलो की करें कि 1 से 2 हो गए। जननायक जनता पार्टी का जहाज तो भले ही डूब गया लेकिन पार्टी तो आज भी है, लेकिन उनके नेता विधानसभा में नहीं दिखाई पड़ेंगे। कई विधायकों की स्थिति तो ऐसी रही कि उनकी दयनीय स्थिति रह गई और कई विधायक नेता यानी कि ठीक-ठाक मतों से चुनाव जीत कर आ गए। अगर आपसे बात करेंगे तो सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता ओपी धनखड़ बादली से विधानसभा चुनाव में थे। बादली विधानसभा क्षेत्र से इस बार चुनाव मैदान में फिर से कूदे थे। 2014 में यहां से विधायक बने थे, सरकार के मंत्री थे, बड़ी खनक हुआ करती थी उनकी। 2019 में चुनाव हार गए तो उनको बनाया गया bjp का प्रदेश अध्यक्ष। प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने बादली में लोगों से कहा था कि अगर आप मुझे विधायक बना दोगे तो नंबर 1 की कुर्सी पर ले आऊंगा, लेकिन किसी बात का असर नहीं हुआ। ओपी धनखड़ बड़े मार्जिन से चुनाव हार गए और अब विधानसभा के अंदर एक बार फिर ओपी धनखड़ नहीं दिखाई देंगे। अगर अगली बात करें तो फिर कैप्टन अभिमन्यु, कैप्टन अभिमन्यु भी एक बार विधायक बने 2014 में। भारतीय जनता पार्टी के वो भी बड़े नेता, bjp के दिग्गज नेता माने जा सकते हैं। रोहतक से लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं, अब की बार हिसार से लोकसभा की ट्राई थी। इससे पहले ओडिशा और असम जैसे प्रदेशों के प्रभारी रहे हैं। कैप्टन अभिमन्यु चुनाव मैदान में उतरे, उनको टिकट मिला। 2014 में जब विधायक बने थे तो हरियाणा सरकार के आबकारी व राजस्व मंत्री थे, इसके साथ साथ खजाना मंत्री भी हुए थे, वित्त मंत्री, बड़े मंत्रालय उनके पास थे। लेकिन 2019 का चुनाव वो बड़े अंतर से हार गए थे। दादा रामकुमार गौतम ने हरा दिया था। रामकुमार गौतम अब की बार भारतीय जनता पार्टी में आ गए थे, जेजेपी छोड़ करके। जेजेपी छोड़ने के बाद उनको bjp ने अपना कैंडिडेट बनाया सफीदों से।
चुनाव में प्रचार करने आए थे कैप्टन अभिमन्यु के लिए, वोट भी मांगी थी। दादा रामकुमार गौतम को तो भाजपा फल गई, लेकिन कैप्टन अभिमन्यु के दिल का कमल अब भी नहीं खिला। कैप्टन अभिमन्यु फिर चुनाव हार गए और दूसरा चुनाव लगातार हार गए। अगर अगली बात करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी के ही बड़े नेता कंवरपाल गुर्जर 2014 में विधायक थे, 2019 में विधायक थे, इससे पहले भी भाजपा के कैडर बेस बड़े नेता रहे हैं। 2014 में विधायक बने तो विधानसभा स्पीकर बने, 2019 में विधायक बने तो सरकार के अंदर बड़े मंत्रालय मिले। इस चुनाव के अंदर पिछड़ गए और पिछड़कर तीसरे स्थान तक पहुंच गए कंवरपाल गुर्जर, bjp के बड़े नेता, और अब उनकी आवाज़ आपको विधानसभा में नहीं सुनाई देगी। अगली बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के ही बड़े नेता कमल गुप्ता। कमल गुप्ता 2014 में भी विधायक बने, 2019 में भी विधायक बने, 2019 की सरकार में वजीर भी बने, मंत्री बने, बड़ी हनक उनकी भी रही। आरएसएस के कैडर बेस्ड नेता हैं। हिसार के अंदर जब bjp का टिकट वितरण हो रहा था तो कमल गुप्ता के टिकट कटने की बातें बहुत चली थी, लेकिन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से उनकी नज़दीकी के चलते टिकट लेने में तो कामयाब हो गए, लेकिन वो नज़दीकी मैदान में काम नहीं आई और कमल गुप्ता चुनाव हार गए, बुरी तरह चुनाव हार गए और तीसरे स्थान पर पहुंच गए हिसार विधानसभा से। ये वो पांच बड़े नाम हैं भारतीय जनता पार्टी के जो अब विधानसभा में नहीं दिखाई देंगे। हालांकि इनमें से सभी विधायक, सभी नेता ज़्यादातर दो बार विधायक रहे हैं और कुछ एक बार रहे हैं, जैसे कैप्टन अभिमन्यु और ओपी धनखड़ साहब एक एक बार विधायक बने हैं, कंवरपाल गुर्जर, कमल गुप्ता ये दो दो बार विधायक रहे हैं। अगर आगे बात करें तो फिर congress के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान, हालांकि 2019 की विधानसभा में विधायक नहीं थे, 2014 में विधायक थे, लेकिन इससे पहले वो चार बार विधायक बन चुके हैं। चौधरी उदयभान का हरियाणा की राजनीति में बड़ा नाम है। हरियाणा congress के अध्यक्ष थे। बड़ी उम्मीदें थी कि चौधरी उदयभान हरियाणा में congress का दौर लाएंगे, लेकिन अपना ही दौर नहीं आ पाया उनका। चौधरी उदयभान यहां पर हरेंद्र रामरतन से चुनाव हार गए। हरेंद्र रामरतन ने उनको 2500 वोट से चुनाव हरा दिया। अगर अगली बात करें तो फिर congress के ही बड़े नेता कुलदीप शर्मा, हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष, बड़ी चर्चाएं थी उनकी लोकसभा चुनाव के बाद कि वो भारतीय जनता पार्टी में जा रहे हैं, congress छोड़ करके नहीं गए थे, भाजपा में ज्वाइन नहीं हुए, congress में ही रहे। और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने उनका हाथ पकड़ करके कहा था कि छोड़ के नहीं जाने दूंगा। हुड्डा साहब ने तो उनका हाथ पकड़ लिया, टिकट भी मिला, लेकिन जनता ने हाथ छुड़ा दिया और कुलदीप शर्मा निर्दलीय कैंडिडेट से देवेंद्र सिंह से, देवेंद्र कादियान से चुनाव हार गए बड़े अंतर से गन्नौर विधानसभा से। congress के अगले बड़े कद्दावर नेता करण सिंह दलाल 2019 के चुनाव में विधायक नहीं थे, लेकिन इससे पहले वो पांच बार विधायक रहे हैं। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समधी, बड़ी चर्चाएं थी कि हरियाणा के अंदर congress की सरकार बनेगी तो करण सिंह दलाल के पास पावरफुल मिनिस्ट्री मिलेगी।
मैंने कई बार वीडियोस में कहा था कि करण सिंह दलाल का राजनीतिक अनुभव 35 साल का और उनके सामने गौरव गौतम कैंडिडेट थे, जिनकी 35 साल के युवा और 35 साल के युवा ने 35 साल के अनुभवी नेता को ऐसी पटखनी दी कि पलवल का रिकॉर्ड बन गया। तैंतीस हजार वोटों से ज़्यादा अंतर से करण सिंह दलाल चुनाव हार गए। अब विधानसभा में नहीं दिखाई पड़ेंगे। अगर अगली बात करें तो राव दान सिंह, congress के बड़े नेता, महेंद्रगढ़ के विधायक, निवर्तमान विधायक, 2019 में विधायक थे, उससे पहले भी विधायक रहे हैं, संसदीय सचिव रहे हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में उनको भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने अड़ करके congress का टिकट दिलवाया। इस बात से श्रुति चौधरी, किरण चौधरी नाराज हुए। किरण चौधरी जाकर के भाजपा में बन गई राज्यसभा की सदस्य, श्रुति चौधरी बन गई जाकर के विधायक, और राव दान सिंह रह गए देखते। राव दान सिंह को जनता ने विधानसभा चुनाव भी हरा दिया। राव दान सिंह की आवाज भी अब विधानसभा में सुनाई दे, नहीं देगी। ईडी वीडी के कई मामले भी उनके पीछे पड़े हुए हैं। अगर अगली बात करें तो फिर अभय सिंह चौटाला, हरियाणा विधानसभा के आप कोई भी प्रोसीडिंग उठा करके देख लें, 2019 से 24 की और उससे पहले 14 से 19 की, आपको दहाड़ते ललकारते हुए अभय सिंह चौटाला दिखाई पड़ेंगे। 2014 से 2019 के बीच विपक्ष के नेता थे, लेकिन 2019 और से 2024 के बीच में अपनी पार्टी के इकलौते विधायक थे और कहा जा सकता है कि इकलौते होते हुए एक अकेला सब पर भारी वाली कहावत उनके ऊपर सटीक बैठती थी। अभय सिंह चौटाला के बेटे तो चुनाव जीत गए अब की बार अर्जुन चौटाला, लेकिन विधानसभा में अब अभय सिंह चौटाला की आवाज सुनाई नहीं पड़ेगी। अभय सिंह चौटाला पंद्रह हजार वोटों से चुनाव हार गए। और एक और नाम हरियाणा का, जिनका नाम पूरा गूंजा, 2019 से 2024 की सरकार के जो किंग मेकर थे, जो कहते थे कि उनकी चाबी सत्ता के ताले को खोलती है, लेकिन अब की बार उनकी जो चाबी थी दुष्यंत चौटाला की चाबी, उन्होंने दुष्यंत चौटाला के पॉलिटिकल करियर पर बहुत बड़ा ताला लगा दिया है, जिसको खोलने के लिए अब दुष्यंत चौटाला को मास्टर की ढूंढनी पड़ेगी। दुष्यंत चौटाला चुनाव हारे और पांचवें स्थान पर चले गए, जमानत तक नहीं बचा पाए। ये एक और आवाज जो हरियाणा विधानसभा में अब की बार नहीं सुनाई देगी। यानी कि हरियाणा के दस दिग्गज नेता जिनकी तूती बोलती थी हरियाणा के अंदर, लेकिन अब वो विधानसभा चुनाव के अंदर चुनाव हार गए और उनमें से कई नेता तो आप ध्यान रखें कि राजनीति से रिटायर होने की तरफ अग्रसर होंगे। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।